एक माँ का एक बेटा मुसलमान और दूसरा हिंदू और दोनों भाइयों का आपस में खूब आना जाना, अलग अलग धर्म लेकिन नाता सिर्फ भाई भाई का। लेकिन जब माँ की मौत हुई तो धर्म आड़े आ गया, दोनों एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो गए। बिहार का लखीसराय जिला जिले के चानन थाना क्षेत्र में एक गांव है जानकी ढी। यहाँ एक महिला की मौत के बाद उसके अंतिम संस्कार को लेकर दो बेटे आपस में भिड़ गए। विनोद कुमार गुप्ता की रिपोर्ट के मुताबिक जिस महिला की मौत हुई उनका पहला बेटा मुस्लिम जबकि दूसरा बेटा एक हिंदू है और एक बेटी हिंदू है। महिला पहले मुस्लिम थी लेकिन बाद में वो धर्म बदलकर रायका खातून से रेखा देवी बन गई। रेखा देवी शादी के बाद अपने पति के गांव में ही बीते 40 से 45 सालों से रह रही थी। उनका बड़ा और मुस्लिम बेटा उनसे अलग रह रहा था। मुस्लिम से हिंदू बनी महिला रेखा देवी की मौत हो गई और उनके अंतिम संस्कार को लेकर बेटों के बीच विवाद शुरू हो गया। बड़ा बेटा जहां मुस्लिम रीति रिवाज से मां का अंतिम संस्कार करना चाह रहा था, वहीं छोटा बेटा हिंदू रीति रिवाज से मां का संस्कार करना चाह रहा था। अंतिम संस्कार को लेकर दोनों बेटों के बीच विवाद बढ़ता देख लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। मौके पर लखीसराय के एसपी इमरान मसूद अपनी टीम के साथ पहुंचे और दोनों भाइयों का विवाद को सुलझाया। एसपी साहब ने बताया कि पहले महिला मुसलमान थी लेकिन 40 साल पहले उन्होंने अपना नाम बदल लिया था और गांव में वो रेखा देवी के नाम से जानी जा रही थी। गांव के लोग उन्हें पंडिताइन के नाम से जानते थे और उनका रहन सहन भी हिंदू धर्म के मुताबिक हो गया था। हमने दोनों बेटों मोहम्मद मौफिल और बबलू झा को समझाकर विवाद को खत्म करवा दिया। पुलिस के मुताबिक महिला रेखा देवी का शव को उनके छोटे बेटे यानी कि बबलू झा को सौंपा गया, जिसके बाद बबलू झा ने अपनी मां का संस्कार हिंदू धर्म के अनुसार किया। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।